तो आज मैं अपने किचन में बनाने लगी हूँ बहुत ही बेहतरीन सा बनने वाला kathal tikka इन ग्रेवी, और ये बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है। तो मैंने चिकन tikka वगैरह बनाया हुआ है पहले, तो ये वेजिटेरियन डिश है उसकी, यानी कि वेजिटेरियन। तो Kathal की बहुत ही बेहतरीन सी डिश है, तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखें कैसे बनते हैं, और डिशेस की तरह ये भी बहुत ईजी स्टेप्स में बन के रेडी हो जाती है। तो देखें कैसे बनती है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले tikka बना रही हूँ, तो इसलिए मैं Kathal के लिए मैरिनेशन रेडी कर रही हूँ। तो इसके लिए मैंने ले लिया है दही, ये 3 बड़े चम्मच दही है। इसके लिए हमें हंग कर्ड यानी कि टंगा हुआ यानी पानी निकला हुआ दही हमें नहीं चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पे ग्रेवी में Kathal के टिक्के को डालेंगे, तो इसलिए हमें अगर पानी थोड़ा बहुत आ भी जा रहा है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे मैंने red chilli powder, ज़ीरा पाउडर ऐड कर दिया है, सॉल्ट टू टेस्ट ऐड किया है, haldi powder ऐड कर दिया है, ये है Kashmiri laal mirch और dhaniya powder, और ये है tikka मसाला। आप कोई भी ब्रांड का ऐड कर सकते हैं। और इसमें मैं डाल दूँगी कसूरी मेथी। Ingredients और उनकी क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। और अब मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ नींबू। अगर दही आपका ज़्यादा खट्टा हो तो आप नींबू अवॉइड भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ नींबू ऐड भी कर लें तो बहुत अच्छा चटपटा टेस्ट आ जाता है। और इसमें मैंने डाल दिया है सरसों का ऑयल, और ये मैंने बेसन को भून के रखा हुआ था, तो ये बेसन मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसका एक बैटर रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए इतना ही थिक चाहिए, इससे कम थिक ना हो तो बेटर है, क्योंकि Kathal के पीसेस पे फिर वो कोट नहीं होगा। ये आधा किलो Kathal है, इसको मैंने 70 से 80% तक गला लिया है। तो जब आप गलाएंगे तो पानी में नमक और ऑयल डाल दीजिएगा। ऑयल से ये रहेगा कि जो इसका जो रस निकलता है ना वो बर्तन में चिपक जाता है, तो इससे बर्तन स्टिकी हो जाता है, तो वो नहीं होगा, और नमक इसके अंदर तक चला जाएगा तो अच्छा सा टेस्ट आएगा। अब ये जितना भी Kathal है मैं सबको अच्छे से कोट कर लूँगी अपने मैरिनेशन से, और एक एक पीस करके कोट करेंगे तो अच्छे से कोट हो जाएगा। अदरवाइज़ अगर एक साथ आप डाल देंगे तो खिचड़ी बन जाएगी और कुछ नहीं होगा। खैर अब ये मैरिनेट हो चुका है, अब इसे मैं रख दूँगी 15 मिनट के लिए। बाकी आप और सारा काम कर लें, मतलब प्याज वगैरह पीस लें, तो तब तक ये मैरिनेट हो जाएगा। तो 15 मिनट के बाद मैंने कढ़ाई में ले लिया है ऑयल और उसमें डाल दिया है Kathal जो मैंने मैरिनेट करके रखा था। एक एक पीस को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये ऑयल जो मैंने यूज़ किया है ये है सरसों का ऑयल, आप अपना कोई भी फेवरेट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो इसे मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी और जब एक तरफ से फ्राई हो जाएगा तो मैं इसे दूसरी तरफ से फ्लिप करके और उस तरफ से भी फ्राई कर लूँगी, यानी कि दोनों साइड अच्छा सा कलर आ जाएगा।
यानी कि दोनों तरफ हमें अच्छे से फ्राई करना है। और Kathal ऑलरेडी हाफ डन है, तो इसलिए हमें बहुत ही स्लो आंच पे पकाने की, यानी कि स्लो फ्लेम पे इसको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। मीडियम भी रखेंगे तब भी चलेगा। तो देखिए Kathal के पीसेस अच्छे से फ्राई हो गए हैं, तो मैं इसे निकाल दूँगी। तो ये हमारा tikka बनके हो गया है रेडी। तो जब ये tikka बन जाता है, आप चाहें तो इसे जो हम लोग जो कोयले से धुआं देते हैं ना, स्मोक देते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे नहीं किया है। अब इसी सेम ऑयल में मैं दूसरा बैच भी फ्राई कर लूँगी। तो मेरे सारे Kathal के पीसेस यानी kathal tikka बनके रेडी हो गए। तो इसी सेम कढ़ाई में मैंने और ऑयल डाल दिया है, 1.5 बड़ा चम्मच मैंने ऑयल डाला है, यानी कि 1.5 टेबलस्पून ऑयल। और ये मेरे Kathal के पीसेस यानी कि tikka हो गया है रेडी। तो अब इस ऑयल में मैंने डाल दिया है अनियन। ये हाफ़ अनियन है, हाफ़ अनियन को मैंने स्लाइस करके इसमें ऐड कर दिया है। हाफ़ अनियन का मतलब है बड़ी अनियन का आधा हिस्सा, या फिर आप एक स्मॉल अनियन भी ले सकते हैं। और ये जो मैरिनेशन का बचा हुआ मैरिनेशन है, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालकर इसका भी एक पेस्ट रेडी कर लूँगी और इसे भी मैं अपने मसाले में यूज़ कर लूँगी। तो प्याज को हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है, इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। तो जब ये फ्राई हो जाएगी तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है प्याज का पेस्ट और इसे भी मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और अब मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है गार्लिक पेस्ट और जिंजर पेस्ट। तो ये तीनों पेस्ट हमें बहुत अच्छे से फ्राई करने हैं। तो जब तक इनका कच्चापन नहीं चला जाता हमें तब तक इसे फ्राई करने हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको जो मेरी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाए। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी मसाले, सूखे मसाले। ये है लाल मिर्च पाउडर, haldi powder, dhaniya powder और सॉल्ट। ये बेसिक से मसाले हैं जो हमें यहाँ पे ऐड करने हैं। तो यही मसाले जो है ना, जब हम इधर से उधर और उधर से उधर डालते हैं तो यही मसाले एक मैजिक क्रिएट करते हैं और एक नई डिश बनके होती है रेडी। तो बाद में जो मैंने पानी डाला था वो मैरिनेशन का मिक्सचर था, जिसे मैंने पानी में मिक्स करके आपको पहले दिखाया था, वही मिक्सचर मैंने डाल दिया है। तो जब आप ये मिक्सचर डालेंगे ना तो ये मसाला हल्का सा थिक हो जाएगा, क्योंकि हमारे मैरिनेशन में बेसन था इसलिए। तो जब ऑयल सेपरेट हो गया तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी अपना टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ पे जो मैंने टमाटर का पेस्ट यानी कि जो मैंने टमाटर यूज़ किए हैं वो थोड़े से अच्छे से लाल थे, इसलिए मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ऐड नहीं की है। अगर आपके टमाटर कम लाल हो तो आप आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं।
तो देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी अपना Kathal का tikka. ये Kathal का tikka जो मैंने पहले फ्राई करके रखा था, अब मैं इसे यहाँ पे डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो ये देखिए एक अच्छा सा मिक्स दे दें ताकि जितने भी मसाले हैं वो Kathal के टिक्के को अच्छे से कोट कर लें। और बस इसे ज़्यादा भूनना नहीं है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी पानी। पानी आपको जितना, मतलब ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड है, आपको थिक चाहिए तो कम पानी डालिएगा, अदरवाइज़ आपको थोड़ा सा रसा चाहिए या ग्रेवी चाहिए तो पानी अच्छा सा डाल दीजिएगा, क्योंकि इसमें बेसन है तो आपका जो ग्रेवी होगी वो अच्छे से थिक हो जाएगी। और अभी इसमें Kathal को कुक भी होना है, फुल्ली डन भी होना है, तो इसलिए पानी मैंने एक्स्ट्रा ही डाला है। तो वो जब Kathal कुक हो जाएगा तो पानी मेरा जितना मुझे ग्रेवी चाहिए इतना ही पानी हो जाएगा। तो आप भी उसी हिसाब से डाल लीजिएगा और नमक वगैरह इस टाइम पे एडजस्ट कर लीजिएगा। मैंने भी नमक वगैरह ऐड कर दिया था। और बस इसे मैं ढककर पका लूँगी जब तक हमारा Kathal का tikka है जो वो अच्छे से कुक नहीं हो जाता तब तक मैं इसे ढककर पका लूँगी। और ये देखिए हमारी ग्रेवी बहुत ही अच्छी सी टेस्टी सी, देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बहुत ही यमी है। जितनी ही अच्छी लग रही है उतनी ही यमी है। आप एक बार इसे ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा। तो ये मेरा kathal tikka इन ग्रेवी बनके हो गया है रेडी। तो हम लोगों ने तो बहुत एंजॉय किया, आप भी बनाएं और एंजॉय करें। Thanks for watching.